वेल्कम टो माई चैनल सावग एडमें दिस इस वीडियों करने वाले हैं हमारा वेटेड एवरिज में जैसे कि हमने इंवेंटरी वैलुएशन में पीफो मेथड हो चुका है हमारा लेफो मेथड हो चुका है उसी में आगे बढ़ते हुए आज हम करेंगे वेटेड आवरिज मेथड अगर आपने अभी तक प्रीवेस वीडियो नहीं देखें तो सबसे पहले आप प्रीवेस वीडियो देखें लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप चाहें तो हमारे चैनल की प्लेलिस पर भी जातर पाइंशल अकाउंटिंग की प् मार आप गहलों की यह चैनल को निकालते थे जैसे अगर बोला जाए हम्से कि टू और एवरेज क्या होगा ठीक है आप हम करते क्या है 2 को प्लस 4 को डिवाइड कितने नमबर है 2 ऐसे हम निकालते थे average हमारा 3 आ गया बट यह हमारा simple average होता है हम यहाँ पर simple average नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पर weighted average कर रहे हैं इस question को हमने पहले शायद 3-4 method में भी solve किया था बट इस method को इस बार इस question को इस बार हम करेंगे वेटेड average method से सबसे पहले आप format बना लिए format मैंने बना लिए format बिल्कुल सेम ही है जैसे आपने लीफो का पीफो का जो भी हमारे inventory evaluation के method है सबको format अभी तक सेम ही है बट जो अंदर की चीज़े वही चेंज होंगी ठीक है तो सबसे पहले आप format बना लिए है अब जैसे जैसे question में हमें बोला गया है सारी चीज़े हमें वैसे वैसे करनी है सबसे पहले आपको opening stock ही दिया जाएगा आपको opening stock गिवन है January 1 को January 1 को opening stock बिल्कुल आपको डेट वाइस ही चलना है जैसे जैसे डेट अर्सेंडिंग में दी गई है आपको वैसे ही चलना बिल्कुल chronological order में चिक है चलिए यहां पर कोई भी रिसीप्स नहीं है कोई भी इशु नहीं है रिसीप्स यानि पर्चेस इशु यानि सेंस आपको गिवन है कितना quantity 1,000 एंड रेट आइपको गिवन है 20 रुपीज तो टोटल कितना आ गया quantity इंटू रेट करते हैं तब हमारा अमाउंट आता है कितना 20,000 रुपीज नेक्स उसके बाद February 10, Feb 10, Feb 10 को हमने क्या आता है पर्चेस करी 500 यूनिट्स एट दरेट 25 500 यूनिट्स एट दरेट 25 टोटल अमाउंट आ गया हमारा 12,500 कोई भी इश्यू नहीं हुआ तो इश्यू को आपको सिंप्ली छोड़ देना है यह हमारी हाँ तक फस्ट एंट्री कम्लीट होगे थे अब हम सेकेंड एंट्री कर रहें अब यहां से चीज चेंज होगी बेटेड अब पता चलेगा कि क्या चेंज होता है यहां पर क्या चेंज आएगा फीफो लिपो में हमने चेंज देखा था लास्ट फरस्ट आउट फस्ट लास्ट आउट इस बार हम वेटेड अबरेज करें वेटेड अबरेज में होता क्या है जो आपकी क्वांटिटी है चेंज आपको यहां पर बैलन्स में ही मिलेगा पुरानी तसमें औरब पहले हमार पास 1000 उनिटशी ती पांससो और खरीव लिक इतना ही चॉटल 1500 उनिटिट होगी जानी तोटीन है अब यह हमने कर दिया नेक्स इसक्रप क्या है अब इस बार आपको अमांग्ग को अमांट को अमांट से प्लस प्लस करना है एक करना है पहले कितना 20,000 रुपीज और नया कितना आ गया 12,500 एड़ कर दीजे कितना आ गया 32,500 यह हम यहां से ऐसे बैलेंस निकालते हैं ठीक है अब एक कॉलम और अभी भी खाली रह गया कौन सा रेट का आपको पता है quantity into rate amount होता है अब चाहे आपको quantity भी देदी amount भी देदी रेट आप निकाल सकते हो रेट हम सिंप्ली निकाल सकते हैं आप क्या दरों 35,500 को 1500 से डिवाइड कर दीजे 35, sorry 32,500 है 32,500 divided by यह points में आएगा 1500 यह आ रहा है 21,6666 आता जाएगा तो आप इसे 21,67 round off करके लिख देना है यहां तक हो गई चीजे यानि quantity में quantity को plus करिए उसके बाद amount को amount में plus करिए अब quantity given है हमें हमें amount given है तो हम simply rate निकाल सकते हैं इसको आप divide कर दीजे 1500 से तो हमारा rate आ जाएगा और यह जो हमारा rate आया इसी को हम बोलते हैं weighted average rate weighted average rate because यह जो rate है यह जो rate है इसमें यह वाला rate भी included है और 25 वाला भी included है इनका क्या है यह average average rate weighted average rate यह हमारा weighted average rate होता है यहाँ पर entry फिनिश हो गई यहाँ पर हम इसे close कर देंगे next third entry देखते third entry में March 13 को दुबारा purchase करी March 13 March 13 को हमने दुबारा purchases करी कितनी 500 400 इंटू 22 या गया 8800 और कुछ नहीं है अब सिंपली आपको दुबारा से वही weighted rate निकालना है ठीक है सबसे पहले मैंने क्या बोला था quantity में quantity को प्लस करना है पहले 1500 था अब 400 और आ गया कितना हो गया 1900 है quantity में quantity को प्लस करना है पहले 32 500 की quantity हमारा quantity थी 32 500 यानि यूनिट से 32 500 अमाउंट था 32 500 रुपे पहले हमार पास थे उसके बाद 8800 कितना होगे 8800 रुपे प्लस 8800 रुपे कितना होगे टोटल 41300 41300 अब हमें 21.74 21.74 आप इसे क्या करेंगे राउंड आफ करके लिए सब पॉइंट में आएगा वेटेट का जो रेट आएगा वो हमेशा पॉइंस आपको गिवन होगा नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट आपको कोई एंट्री दी गई है हाँ दी गई हमें मार्च 20 के लिए हम क्या करनें 1200 करने ने तो रेसिप्ट्स तो हादी रहेगी अब 1200 करने निस सो हमार पास पहली से थे जिसमें से हमने कितना 1200 कर दिया ठीक है 1200 हम सेल कर रहे है रेट तो वही आएगा 1200 हम कर रहे है तो रेट भी वही है 21.74 21.74 अब quantity इंटू रेट कर देंगे तो हमारा अंट लेट अब हमें क्या करना बेलेंस निकालना था हमार पास जिसमें से हमारे 1200 हमने क्या करें उनने सो रुपे थे हमारा पास रुपे नी क्वालिटी थी हमार पास उसके बारगा अभी भी 700 अभी भी बची हुई है हमार पास उसके बाद 41 300 का अमाउंट था जिसमें से इतना अमाउंट क्या हो गया हमने हटा दिया तो यहां से से माइनस करना पड़ेगा सेल कर दिया से 41 300 में से माइनस कर दिंगे कितना 26 088 यह आएगा 15212 15212 हां 15212 यह हमारा रेट आ गया अब हमें इसका यह हमारा अमाउंट आ गया अब हमें क्या निकालना है रेट निकालना है और कोई भी एंट्री दी गई है इसके साथ नहीं 15218 हमारा गया इसके बाद हमें करना क्या है सिंप्ली आपने से से माइनस किया माइनस करने के बाद अब हमें रेट निकालना है अब आप दुबारा से रेट निकाल देंगे कितना आ जाएगा 15 15212 divided by 700 रेट आ गया दुबारा 21.74 अब यह भी हमारा ग्लोस हो गया यह एंट्री भी क्लोस हो चुकिए है नेक्स्ट रहेंगे नेक्स हमारी मार्श 20 तक एंट्री हो गई है अब आते हम एप्रिल 6 पे April 6th पे April 6th पे हमने 500 दुबारा से sale करा 500 units हमने दुबारा sale करी sale वाले कॉलम में लिखेंगे issue वाले कॉलम में 21.74 21.74 यह हमारी sale है 500 into 21.74 यह rate आ गया हमारा 10870 10870 अब 700 में से 500 हमने sale कर दिया कितना बचा 200 अब 15212 में से इतना हमने sale कर दिया तो बाकी बचा हुआ हमारा balance बच जाएगा 15212 माइनस कितना 10870 कि amount आ जाएगी 4342 4342 अब हमे quantity given है amount given है weighted rate है अपने आप calculate कर लेंगे divide करके divided by 200 जाएगा 21.71 21.71 ठीक है अब next देखते हैं और क्या क्या बोला गया है हमें अब हमारा देखें यहां पर जो rate था वो हमने लिख दिया 21.71 हमारा rate आ चुका है अब इसके बाद करेंगे next अब हमें जो भी बैलेंस दिया हो यह हां पर हमारा close हो चुका है इसके बाद मार्च अपरल की कर ली हमने अपरल की हो चुकी आप मई पर आते हैं में 12 में 12 की कर रही है में 12 में 400 यूनिट्स पर्चेस करी तो पर्चेस में लिखेंगे रेट कितना आपको 25 रेट 25 गिवन है तो यह कितना हो गया 10,000 रुपीज 10,000 रुपीज इशू कुछ किया नहीं हमने अब बैलन्स कैसे निकालते हैं 200 पहली से हमां थे हमारा पास थे 400 और 12 कितना आएगा 14342 divided by 600 divided by 600 यह आएगा 23.90 23.90 इसके बाद यहां पर भी यह कंप्लीट हो चुका है यहां पर ही कंप्लीट हो गया है उसके बाद लास्ट एंट्री जून 30 की 500 हम सेल कर रहे है जून 30 की 500 यूनिट्स हम क्या कर रहे हैं 500 यूनिट्स रेट 23.90 सेल कर रहे हैं अब यह हमारी लास्ट एंट्री इन ही से अब हमारा क्लोजिंग स्टॉक भी कल्कुलेट हो जाएगा इंट्व 23.90 यह आ गया 11950 अब 600 में से 500 हमने सेल कर दिया बचा कितना हंड्रेड 14342 पहले थे इतना हटा दिया माइनस कर देंगे माइनस कर देंगे 14342 क्या हैगा 2392 2392 अब आप इसे डिवाइट करोगे तो कितना राउंट जाएगा 23.92 तो अब इसके बाद कोई भी एंट्री हमें गिवन नहीं है यानि जो हमारा लास्ट में बैलेंस बचा यही हमारा क्या हो जाएगा इसे हमारी क्लोजिंग इंवेंट्री है जिसे हम बोलते हैं और आपसे पूछे कि आपको कॉस्ट ऑफ गूड़ सोल कितना है तो जब आप इसे टोटल करोगे तो आपको कॉस्ट ऑफ गूड़ सोल निकल जाएगा कैसे इक पर कैलकुलेटर लेते हैं तो 6088 प्लस 10870 प्लस 11950 कितना आगया टोटल 48908 अब रिसीप का टोटल क्या होता है पर्चेजिस का टोटल नेट नेट पर्चेजिस नेट पर्चेजिस कितना यह आगया 12500 प्लस 8800 प्लस 10,000 रुपीस टोटल आगया 31300 तो यहां पर हमारा जो कोशन है वह कंप्लीट हो जाता है क्लोजिंग स्टॉप की वैल्यों हमें पता चलिए नेट जो हमारा अमाउंट था वह भी आचुका है स्टॉप कर लिए अब आप इसका स्क्रीन शॉट लिए आपको नोट करना है नोट कर लीजे चलिए एक बार में लास्ट जो पॉइंट है वह बता देता हूं हमें करना क्या होता है जो की अमाउंट आपको गिवन है सबसे फहले अंडी क्वांटिटी अगर अपछीज कर रहे है तो क्वांटिटी में क्वांटिटी आप ट्रूंट को प्लस कर देंगे जैन यहां से हम डिबाइड कर के निका अन लेते हैं कौन सा बेटिट आईवरेज रेट अगर आप सेल कर हो तो उसका उल्टा हो जाएगा quantity में से वो चीज़ काम हो जाएगी इसलिए हमें माइनस करना पड़ेगा जैसे 1900 में से 1200 करें कितना बचिके आभी भी बैलन्स यह अमाउंट को भी आपको माइनस करना पड़ेगा और उसके बाद जो भी हमारा रेट आता है वह कौन सा रेट होता है वेटेड एवरेज रेट तभी इस मैथड़ को हम क्या बोलते हैं वेटेड एवरेज मैथड चलिए तो यह हमारा कोशन यहाँ पर अब खतम हो चुका है आपको यह कोशन पूरा अच्छा से समझ आ गया होगा अगर आभी भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन में डाउट पूस सकते हैं चलिए तो आज की क्लास जो हम नहीं पर एंड करते हैं आई वोप आपको यह पूरी क्लास अच्छी लगी होगी अगर क्ला आइकन को भी प्रेस कर लिजे ऐसे ही वीडियो के नॉटिफिकेशन के लिए थैंक यू